Hello friends, welcome to Studium Legis. दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि AIBE यानी कि ऑल इंडिया बार एग्ज़ामिनेशन एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसमें हम ओपन बुक एग्ज़ाम देते हैं। तो दोस्तों, एग्ज़ाम देने के लिए सभी लोग अपना अपना बेयर एक्ट ले जाते हैं वहाँ पे। तो दोस्तों, बहुत लोग को ये नहीं मालूम होता है कि हमें कौन सा बेयर एक्ट ले जाना है। तो क्या है कि आज आप देख सकते हैं, मैंने फ़्लिपकार्ट से आर्डर किया है जो एग्ज़ाम में बेयर एक्ट ले जाया जाता है। तो आज मैं इसे ओपन करके मैं दिखाऊंगा कौन कौन सी किताबें हैं। टोटल ये ट्वेंटी सेट है बुक का, इसे मैं ओपन करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, मैंने इसे फ़्लिपकार्ट से बाई किया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप वहां से जाके इसे ख़रीद सकते हैं और आप भी AIBE का तैयारी कर सकते हैं और इसको भी एग्ज़ाम में आप ले जा सकते हैं। तो बहुत लोग को कन्फ्यूज़न होता है कि हमें AIBE के एग्ज़ाम में कौन सा बेयर एक्ट ले जाना है। तो चलिए मैं इसे ओपन करके दिखाता हूँ कि कौन सा बेयर एक्ट इसमें है और कौन कौन सी किताबें इसमें हैं। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं, इसे मैं फ़्लिपकार्ट से मंगाया हूँ और यहाँ पे मेरा एड्रेस पूरा लिखा हुआ है और मेरा नाम भी लिखा हुआ है। तो इसे मैं ओपन करता हूँ। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं, टोटल ये ट्वेंटी बुक का सेट है। ये टोटल ये ट्वेंटी बुक का सेट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसे मैं कहाँ से मंगाया ये आपको मैं बता दे रहा हूँ। फ़्लिपकार्ट से मैंने मंगाया, वो आपको मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं, फ़्लिपकार्ट से मैंने मंगाया था, यहाँ पे ऑर्डर किया था मैं इसे। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं one thousand one hundred thirty rupees में मैंने इसे ऑर्डर किया था। और इसे, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से बाई कर सकते हैं। और दोस्तों, इसको मैं ओपन करके दिखा दे रहा हूँ। अभी इसका जो प्राइस है बढ़ भी गया होगा, वो मैं ओपन करके दिखा दे रहा हूँ। ये रहा, देखिए अभी इसका जो प्राइस है बढ़ गया है, one thousand five hundred seventy seven हो चुका है। तो इससे पहले वन थाउजेंड वन हंड्रेड थर्टी में था, अभी one thousand five hundred seventy seven में हो चुका है। तो दोस्तों, इसका मैं लिंक दे दूंगा, यहाँ से बहुत इजी होगा, आप बाई भी कर सकते हैं और एग्ज़ाम बहुत अच्छे तरीके से आप बेयर एक्ट के द्वारा दे भी सकते हैं। दोस्तों ये जो बेयर एक्ट है आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है विदाउट नोट एंड कमेंट्स। तो ऐसा बेयर एक्ट हमें AIBE में, AIBE एग्ज़ाम में हमें ले जाना होता है, जिसमें नोट और कमेंट्स दिया होता है। ऐसा बेयर एक्ट हमें बिल्कुल भी नहीं ले जाना है। यदि आप ऐसा बुक ले जा रहे हैं जिसमें नोट और कमेंट्स दिया है तो वहाँ पे जो गार्ड लगे होते हैं आपको एग्ज़ाम हॉल में नहीं ले जाने देंगे, वो किताब छीन लेंगे, जो भी बुक्स वगैरह बेयर एक्ट ले जाएंगे वो छीन लेंगे। तो ऐसा ही आप बेयर एक्ट ले जाइएगा जिसमें लिखा रहेगा विदाउट नोट एंड कमेंट्स, इस तरह का बेयर एक्ट्स ले जाइएगा। दोस्तों इसे एग्ज़ाम में ले जाने में बहुत ही हेल्प मिलता है। आप जो सेक्शन भूल जाते हैं इसे ओपन करके आप देख के तो जो भी क्वेश्चन होता है उसका सही आंसर आप दे सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको एडवाइस दूंगा आप ज़रूर बेयर एक्ट एग्ज़ाम में ले जाएं, और हो सके तो अगर आपके पास टाइम है तो ऑनलाइन कर लीजिए, और एक बार आप मंगा लेते हैं तो ये हमेशा के लिए काम भी आएगा। तो मैं एडवाइस करूंगा आप ये सारा किताब ज़रूर खरीद लीजिए, ये लाइफ टाइम आपको काम आएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।